नमस्कार, मैं नीता देवलिया उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय की योग की कक्षाओं में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पल्लड़िया रहेंगी। आइए योगाभ्यास से पूर्व कुछ नियमों को ध्यान में रखें। योगाभ्यास सुबह खाली पेट ही किया जाए। आप चाहें तो यह अभ्यास सूर्योदय के समय, शाम के समय भी कर सकते हैं। अभ्यास के दौरान आपके वस्त्र ढीले या सुविधाजनक रहें। अभ्यास जिस किसी भी स्थान में करें वहाँ स्वच्छ व खुला वातावरण हो, जहाँ हवा आसानी से आ जा सके। अभ्यास करने के तुरंत बाद ही आपको स्नान या भोजन नहीं करना है। कम से कम आधे या एक घंटे का आप समय देंगे। तो इन सामान्य नियमों को ध्यान में रखते हुए ही आप योग का अभ्यास करेंगे। तो आइए आज के योग के अभ्यास किए जाने वाले आसनों में लेट कर किए जाने वाले अभ्यास हैं, जिनमें सबसे पहला क्रम है पाद चक्रासन, जो दूसरा क्रम है उत्तानपादासन, तीसरा क्रम आपका रहेगा हलासन व चौथा आपका कर्णपीठासन। पहला पाद चक्रासन में आप ध्यान देंगे, यदि प्रारंभिक अवस्था में आप करते हैं, किसी भी प्रकार की आपको तकलीफ है, असुविधा महसूस होती है, तो एक एक पैर से जैसे आपको अभ्यास बताया गया है वैसे ही प्रारंभ करेंगे। शुरुआत में ही आपको एडवांस प्रैक्टिस नहीं करनी है। उसी के साथ ही आप अगले अभ्यास की बात करेंगे उत्तानपादासन, उसमें भी आपको यही चीज़ ध्यान में रखनी है। अगला अभ्यास आपका रहेगा अर्धहलासन, जिसमें अर्धहलासन की प्रैक्टिस होने के बाद ही आप पूर्ण में जाएंगे। उसके साथ साथ यदि हलासन का अभ्यास होने लगेगा तो तभी आप अगला अभ्यास कर्णपीठासन के अभ्यास की ओर बढ़ पाएंगे। तो धीरे धीरे आपको अभ्यासों के स्तर को बढ़ाना है। लेटकर किए जाने वाले आसनों के क्रम में पहला आसन चक्रपादासन का अभ्यास करेंगे। लेटकर किए जाने वाले आसनों में आपकी स्थिति, आपके दोनों पैर मिले हुए, पंजे आगे की ओर खींचे हुए, हथेलियां ज़मीन की ओर, शरीर पर लगी हुई। तो आइए अभ्यास प्रारंभ करें चक्रपादासन का। सबसे पहले अपने बाएं पैर को 60 डिग्री तक उठाना है। इस प्रकार से उठाएं श्वास भरते हुए कि पैर बिल्कुल सीधा ना हो, थोड़ा तिरछा रहे। और यहीं से लेग रोटेशन स्टार्ट करेंगे। आपको चक्र बनाना है। शुरू करेंगे अंदर से बाहर की ओर। वन, श्वास भरते हुए पुनः ऊपर की ओर, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर। टू, दो सर्कल पूरा करते हुए पुनः प्रारंभिक स्थिति में आएंगे। यहाँ पर रुकते हुए एंटी क्लॉकवाइज विपरीत दिशा में पैर को घुमाएंगे, अंदर से बाहर की ओर घुमाएंगे। टू, जितना अधिकतम आप घुमा सकते हैं सर्कल बनाने का प्रयास करना है।
वन, दो बार पैर को सीधा रखते हुए ध्यान रहे अभ्यास के दौरान आपका घुटना ना मुड़े। यहीं से वापस आएंगे, धीरे से पैर को नीचे रखेंगे, यही अभ्यास करेंगे। दाएं पैर से दाएं पैर को श्वास भरते हुए 60 डिग्री तक उठाना है। ध्यान रहे आपका घुटना मुड़े ना। अभ्यास प्रारंभ करेंगे अंदर से बाहर की ओर, लेग रोटेशन क्लॉकवाइज। वन, धीरे धीरे पैर को घुमाते हुए चक्र पूरा करेंगे। टू, श्वास छोड़ते हुए नीचे की ओर पुनः ऊपर आएंगे। इसी स्थिति में रुकते हुए विपरीत दिशा की ओर घुमाएंगे। एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन स्टार्ट करेंगे। नीचे की ओर आते हुए टू, श्वास भरते हुए ऊपर पुनः वन, अंतिम चक्र पूरा करेंगे। एंटी क्लॉकवाइज वन, पुनः स्थिति में वापस आएंगे प्रारंभिक। श्वास छोड़ते हुए धीरे से पैर को नीचे रखेंगे। दो बार रोटेशन की गई क्लॉकवाइज, दो बार एंटी क्लॉकवाइज। यदि आप प्रारंभिक अवस्था में अभ्यास करते हैं तो शुरुआत में आप इन चक्रों को बढ़ा सकते हैं, पाँच या दस से शुरुआत कर सकते हैं। धीरे-धीरे चक्रों को बढ़ाया जा सकता है, पर ध्यान रहे जितना आप क्लॉकवाइज रोटेशन करेंगे उतना ही आपको एंटी क्लॉकवाइज भी रोटेट करना है। अभ्यास दृढ़ होने के बाद धीरे-धीरे जब आपके पैरों में थोड़ा स्ट्रेंथनिंग आने लगे तो आप थोड़ा सा एडवांस प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिसमें आपको दोनों पैरों का अभ्यास एक साथ करना है। प्रारंभ करने के लिए सबसे पहले पुनः श्वास भरते हुए दोनों पैरों को ऊपर लेकर आएंगे। ध्यान रहे आपका घुटना ना मुड़े। प्रारंभ करेंगे left to right rotation, circle बनाते हुए दोनों पैरों से। वन, ध्यान रहे आपका पैर नीचे स्पर्श ना करे ज़मीन का, परंतु अधिकतम नीचे व अधिकतम ऊपर जाए। टू, यहीं पर रुकेंगे। एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन स्टार्ट करेंगे विपरीत दिशा की ओर। टू, यहीं से एक चक्र पूरा करते हुए वन, एंटी क्लॉकवाइज, पुनः स्थिति में वापस आते हुए दो बार हमने अभ्यास किया क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। श्वास छोड़ते हुए पुनः वापस आएंगे और यहीं से रिलैक्सेशन की अवस्था में शवासन में रिलैक्स करेंगे। शवासन की स्थिति में आने के लिए दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, आप चाहें तो इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। धीरे से पंजों को ढीला छोड़ दें। जब आप ढीला छोड़ेंगे आपके पंजे बाहर की ओर, घुटने हल्के से मुड़े हुए, हथेलियां पलटते हुए आसमान की ओर। आप चाहें तो हल्का सा हाथों को और खोल सकते हैं। आंखें सहजतापूर्वक बंद, गर्दन ढीली। आप चाहें तो सीधा भी रख सकते हैं, दाएं बाएं जैसा भी आप रिलैक्स महसूस करेंगे उसी प्रकार से पूरा शरीर आपका ढीला शवासन में, पूरी सजगता आती व जाती श्वास पर। पैरों को बिल्कुल ढीला छोड़ें, पैरों पर पड़ रहे प्रभावों को महसूस करें। यह अभ्यास था चक्रपादासन का। चक्रपादासन के लाभ, यह हिप जॉइंट के लिए अच्छा अभ्यास है, मोटापे को घटाता है तथा उदर व पीठ की मांसपेशियों को सबल बनाता है। पाचन संस्थान के अंगों की मालिश कर उनकी कार्यक्षमता को बढ़ाता है। इसी के साथ साथ कुछ सावधानियां, कमर दर्द में यह अभ्यास कुशल मार्गदर्शन में ही करना चाहिए। शवासन में ही रिलैक्स करते हुए अगले अभ्यास की ओर बढ़ेंगे। उत्तानपादासन का अभ्यास। शारीरिक व मानसिक रूप से खुद को तैयार करते हुए अगले अभ्यास के लिए धीरे से अपनी आंखें खोलें। पुनः स्थिति में वापस लौटेंगे। पोजीशन लेने के लिए दोनों पैरों को आपस में मिलाएं, पंजों को खींचा हुआ रखें, हथेलियां जमीन की ओर शरीर से लगी हुई। तो आइए उत्तानपादासन के अभ्यास करें। उत्तानपादासन का अभ्यास बाएं पैर से प्रारंभ करेंगे। श्वास भरते हुए बाएं पैर को 30 डिग्री तक उठाएं। आपको अपने पैर को इतना उठाना है कि केवल पैर का अंगूठा आपको इसी अवस्था में दिख सके। केवल पैर का अंगूठा और स्थिति को होल्ड करना है। यथासंभव जितना आप होल्ड कर सकते हैं। श्वास छोड़ते हुए धीरे से वापस आएंगे। ध्यान रहे पूरे अभ्यास के दौरान आपके घुटने ना मुड़ें। यहीं से दूसरे पैर से अभ्यास करेंगे। श्वास भरते हुए अपने दाएं पैर को ऊपर उठाएं 30 डिग्री तक, इतना कि आपका पैर का अंगूठा आप देख सकें। पैर आपका खिंचा हुआ रहे, पंजा बाहर की ओर। इस स्थिति में आप रुक सकते हैं। पूरा प्रभाव आपके उदर प्रदेश पर। धीरे से श्वास छोड़ते हुए वापस आएंगे। उत्तानपादासन का अभ्यास हमने एक एक पैर से किया। यही अभ्यास दृढ़ होने के बाद आप चाहें तो इसे दोनों पैरों को एक साथ भी कर सकते हैं। दोनों पैरों को खींच कर रखें।
पंजों को खींचकर रखें। श्वास भरते हुए धीरे से दोनों पैरों को 30 डिग्री के एंगल तक लेकर आना है। श्वास भरते हुए दोनों पैरों को उठाएं। घुटने आपके सीधे रहे। इस स्थिति तक उठाएं कि आप अपने पैर का अंगूठा देख सकें। यथासंभव जितना हो सके होल्ड करें और धीरे से श्वास छोड़ते हुए वापस आएंगे। धीरे से शवासन में रिलैक्स करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, हथेलियां आसमान की ओर, शरीर से थोड़ा दूरी पर, आंखें सहजतापूर्वक बंद, पूरा शरीर बिल्कुल ढीला। शवासन के दौरान आपका पूरा शरीर शव की भांति बिना किसी मूवमेंट का बिल्कुल शिथिल, शांत, पूरी सजगता आपकी श्वास प्रश्वास पर। उत्तानपादासन का अभ्यास हमने किया। उत्तानपादासन के लाभों को जानें। यह अभ्यास थायराइड ग्रंथि व पैराथायराइड ग्रंथि पर अच्छा प्रभाव डालता है। पाचन संस्थान व प्रजनन संस्थान को यह अभ्यास प्रभावित करता है। यह शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। अस्थमा, मधुमेह, थायराइड तथा मासिक धर्म की समस्याओं में यह अभ्यास लाभकारी है। परंतु साथ ही साथ कुछ सावधानियां भी हमें ध्यान में रखनी है। स्लिप डिस्क, उच्च रक्तचाप, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस या कमर दर्द की समस्या होने पर यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। यह अभ्यास करने से कमर का दर्द और बढ़ सकता है। मासिक धर्म होने पर या गर्भवती होने पर महिलाओं को यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। तो आइए इस आसन के लाभ और सावधानी जानने के बाद अगले आसन के क्रम की ओर बढ़ते हैं, जो है हलासन। हलासन के लिए तैयार रहेंगे। धीरे से स्थिति में वापस आएंगे। आंखें खोलते हुए दोनों पैरों को एक साथ मिलाएं। हाथों की हथेलियां जमीन की ओर शरीर से लगी हुई। लेटकर किए जाने वाले पीठ के बल जो भी अभ्यास किए जाते हैं उन सभी में हमारी स्थिति इस प्रकार से रहती है, शरीर पूरा खिंचा हुआ। तो आइए हलासन का अभ्यास करें। हलासन के अभ्यास के लिए पुनः आपके पैरों के पंजे खींचे हुए, घुटने सीधे, लंबी गहरी श्वास भरते हुए धीरे से उत्तानपादासन का जो आपने अभ्यास किया 30 डिग्री एंगल तक लेकर आए। पुनः श्वास भरते हुए पैरों को 90 डिग्री तक लेकर आए। पैरों को एक सीध में बिल्कुल सीधा करें। यह स्थिति आपकी अर्धहलासन की है। आप चाहें तो इस स्थिति में भी रुक सकते हैं। अर्धहलासन का अभ्यास।
यदि आप पीछे जाने में सुविधापूर्ण महसूस करें तो इसी आसन का पूर्ण स्थिति, हलासन की पूर्ण स्थिति में हम जाएंगे। श्वास भरते हुए कमर को ऊपर की ओर उठाना है, पैरों को पीछे की ओर लाते हुए सिर के पीछे लेकर जाना है, ज़मीन पर लगाने का प्रयास कोशिश करनी है। आपकी कमर सीधी हो जाए, पैर पूरे पीछे की ओर, हल के समान आपकी आकृति, हलासन का अभ्यास। आप चाहें तो हाथों को सीधा रख सकते हैं या फिर आपस में दोनों हथेलियों को इंटरलॉक भी कर सकते हैं। इससे आपको सपोर्ट मिलता है, आसन करने में सुविधा होती है। वापस आने की स्थिति के लिए दोनों हाथों को सीधा आप करेंगे, हथेलियां ज़मीन की ओर। वापस आने के लिए धीरे से पैरों के पंजों को ऊपर उठाएं, कमर को नीचे लेकर आएं। अर्धहलासन की स्थिति में पैरों को सीधा ऊपर करते हुए वापस आएंगे, पैरों को नीचे लेकर आएंगे 30 डिग्री एंगल तक और यहीं से धीरे से पैरों को नीचे रखेंगे। यहीं से करेंगे शवासन में रिलैक्स। दोनों पैरों के बीच कंधों के बराबर दूरी आप रख सकते हैं। आप चाहें तो सुविधापूर्ण इसे घटाया बढ़ा सकते हैं, परंतु ज़्यादा नहीं करना है। हाथों को पलटते हुए हथेलियां आसमान की ओर, शरीर से कुछ दूरी पर, शव के भांति आपकी स्थिति, आंखें सहजतापूर्वक बंद। हलासन के अभ्यास के बाद हलासन के प्रभावों को महसूस करें। तो आइए हलासन करने के बाद इसके लाभों की चर्चा करते हैं। यह अभ्यास उदर, किडनी व पीठ के अंगों की मालिश करता है, उन्हें सबल बनाता है। थायराइड ग्रंथि पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। अस्थमा, कब्ज व मासिक धर्म के रोगों में यह अभ्यास अत्यंत लाभकारी होता है, परंतु साथ ही साथ कुछ सावधानियां हमें ध्यान में रखनी है। हर्निया, स्लिप डिस्क, साइटिका, कमर दर्द व उच्च रक्तचाप वाले व्यक्तियों को यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। यदि वे अभ्यास करना चाहते हैं, कुशल योग प्रशिक्षक के निर्देशन में ही करना चाहिए। तो धीरे से इस आसन के सावधानियां और लाभ हमने जाना और स्थिति में वापस आएंगे अगले अभ्यास के लिए। कर्णपीठासन का अभ्यास हम करेंगे। सहजतापूर्वक अपनी आंखें खोलें, धीरे से दोनों पैरों को एक साथ मिलाएं, हाथों को शरीर के बगल में रखें। अगला अभ्यास कर्णपीठासन का अंतिम स्थिति में जाने के लिए हमें हलासन का अभ्यास करना पड़ेगा। तो अति आवश्यक है कि हलासन का अभ्यास आप कर सकें, तभी आप कर्णपीठासन का अभ्यास कर सकते हैं।
धीरे से दोनों पैरों को पंजे खींचे हुए, श्वास भरते हुए ऊपर उठाएंगे। थर्टी डिग्री पर नाइन्टी डिग्री तक लेकर आएंगे। पैरों को सीधा करते हुए कमर को ऊपर की ओर उठाएंगे, पैरों को पीछे की ओर लेकर आएंगे। आप चाहें तो हाथों से सपोर्ट दे सकते हैं, कमर को पीछे की ओर पुश करते हुए अधिकतम जितना आप अपने शरीर को पीछे की ओर धकेल सकते हैं। ध्यान रहे, जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है, सुविधापूर्वक जितना आप सहज महसूस करें। धीरे से अपने घुटनों को मोड़ते हुए कानों के पास लगाने का प्रयास। इसकी अंतिम स्थिति में आपके घुटने कान के साथ लगे हुए, ज़मीन पर लगे हुए। हाथों को सीधा रख सकते हैं या इस प्रकार दोनों हथेलियों को इंटरलॉक कर सकते हैं, जैसे भी आप सुविधापूर्ण महसूस करेंगे। स्थिति में रुकेंगे। कर्णपीठासन। धीरे से वापस आएंगे। आप चाहें तो अपने हाथों का सपोर्ट ले सकते हैं या हाथों को सीधा रखते हुए, जैसे भी आप सुविधाजनक महसूस करें। अपने पैरों को हलासन की स्थिति में सीधा करेंगे। वापस आने की स्थिति, पुनः हाथों को सीधा करते हुए कमर को नीचे लेकर आएंगे। पैरों को उठाते हुए धीरे से सीधा करेंगे। अर्धहलासन की स्थिति, वापस आएंगे। जो अभ्यास किए उत्तानपादासन की स्थिति, वह यहीं से वापस अंतिम स्थिति में आएंगे। दोनों पैरों के बीच कंधों के बराबर दूरी रखें। हथेलियां आसमान की ओर, आंखें सहजतापूर्वक बंद करें। शवासन के शवासन में ही रिलैक्सेशन करें। पूरी सजगता आपकी आती जाती श्वास पर, शरीर बिल्कुल ढीला। कर्णपीठासन के प्रभावों को महसूस करें। आइए इस आसन के लाभों को जानें। यह अभ्यास विशेष प्रभाव उदर के अंगों पर डालता है, थायराइड ग्रंथि को प्रभावित करता है, कान संबंधित रोगों में लाभकारी है, कब्ज की समस्या व अनियमित मासिक धर्म को दूर करता है। साथ ही साथ किन्हें यह अभ्यास नहीं करना चाहिए या सावधानी पूर्वक करना चाहिए, ये जानना भी आवश्यक है। हर्निया, स्लिप डिस्क, साइटिका, कमर दर्द व उच्च रक्तचाप वाले व्यक्तियों को यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। यदि करना चाहें तो कुशल योग प्रशिक्षक के निर्देशन में ही करना चाहिए। हृदय रोगों व श्वास संबंधित रोगों में यह अभ्यास किसी विशेषज्ञ की देखरेख में ही करना चाहिए।